So friends, जो भी आपने थंबनेल पर देखा है वो सही है। मेरे चैनल पर copyright claim आ गया है एक वीडियो में। जो वीडियो अभी आप देख भी सकते हो वो वीडियो मैंने रिलीज कर दिया है और फिर से अपलोड किया है, उसमें कुछ ज्यादा चेंजेस करके। जो copyright claim है वो किस तरह आता है, क्यों आता है और वहां पर मेरे साथ क्या हुआ है, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन कोई भूल हो जाए तो आपके वीडियो में भी copyright claim आ सकता है, हो सकता है कि copyright strike भी आ जाए। तो थोड़ा धीरज से बैठिए और ये वीडियो को कंप्लीटली देखिए। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। So friends, welcome back to another video BipulAdakTech and मैं हूं आपके होस्ट एंड दोस्त, स्वागत करता हूं मेरे चैनल पर। तो जैसे कि आपको मैंने बताया कि मेरे वीडियो में copyright claim आ गया है, तो चलिए मैं वो भी दिखा देता हूं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के मदद से। हाँ तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो कि मेरे वीडियो में जैसे कि मेरे कंटेंट सेक्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, वहां पर कंटेंट सेक्शन में ये जो वीडियो है यहाँ पर यहाँ पर copyright claim लिखा हुआ है। तो copyright claim की यहाँ पर सी डिटेल्स के ऑप्शन पर चले जाते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है जब आप अपने कॉपीराइट वाले सेक्शन पे चले जाते हो और यहाँ पर समरी एंड स्टेटस के सेक्शन पर आपको ये सब कुछ दिखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पर इफेक्ट जो है copyright strike नहीं है, वीडियो को कोई डिलीट नहीं करने वाला है। तो ये वीडियो जब से मैंने अपलोड किए थे तब से ही उसके ऊपर copyright claim आ चुका था, तभी मैंने वीडियो को अनलिस्टेड करके ही रखा हुआ है। और जब मोनेटाइजेशन की बात यहाँ पर है तो यहाँ पर इनएलिजिबल दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर जो कंटेंट यूज हुआ है, जिसके ऊपर कंटेंट क्लेम आया है कि copyright claim आया है, वो है कि म्यूजिक क्लेम टाइप है, ये है म्यूजिक। और ये जो copyright claim है ये किस टाइम से लगी है, ये लगी है सेवन मिनट फिफ्टी थ्री सेकेंड से लेकर एट मिनट फोर सेकेंड तक। मतलब वीडियो की जो आउटरो है, आउटरो में जो वीडियो लगाते हैं, म्यूजिक लगाते हैं, वो म्यूजिक मैंने दिया था फिल्मोरा से। फिल्मोरा की एक म्यूजिक है, वो म्यूजिक मैंने दिया था, मुझे याद नहीं है वो म्यूजिक का नाम क्या है, वो म्यूजिक मैंने audio ट्रैक दिया था। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है बात पूरी समझते हैं। तो चलिए वीडियो के अंदर इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो बात यह है दोस्तों, जब मैंने वीडियो बना दिया और आउटरो में वो म्यूजिक लगा दिया, जो कि मैंने फिल्मोरा से एडिट करता हूँ और फिल्मोरा से ही म्यूजिक लिया था, कहीं और से नहीं था, यूट्यूब से भी नहीं था। वो तो आपको पता होगा कि वो एक पेड सॉफ्टवेयर है। पेड सॉफ्टवेयर के अंदर जब मैं एडिट कर रहा था वहां पर उनके म्यूजिक मैंने इस्तेमाल किया। यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। जब आप कोई भी पेड सॉफ्टवेयर लेते हो या फिर कोई पेड एप्लीकेशन लेते हो, उनकी जितने भी होते हैं स्टॉक्स, फोटोज वगैरह, वीडियोज वगैरह और म्यूजिक जितने भी दिए हुए होते हैं फ्री में मिल जाती है। वहां पर कोई भी copyright claim कंपनी नहीं करती है। तो वहां पर एडिटिंग सॉफ्टवेयर के अंदर जो भी चीज मिलते हैं वो फ्री होते हैं। लेकिन मेरे साथ क्या हुआ कि जो यहाँ पर जो copyright claim आया है वो आया है एक मुन्ना मासूम करके एक चैनल से। मुन्ना मासूम कौन है कि इसने जो वीडियो है किसी भोजपुरी वीडियो की रिपोस्ट डाल दी है, मतलब एक रीयूज्ड कंटेंट फिर से अपलोड कर दिए कुछ महीने पहले। मैंने जब चेक किया कि वो थ्री महीने पहले ही ये कंटेंट डाले थे यूट्यूब के अंदर, ये जो मुन्ना मासूम करके कोई है, वो किसका कंटेंट यूज करता था? वो होता है Believe music on behalf of Bajrangi music Bhojpuri. मतलब भोजपुरी की कई सॉन्ग की वो रीपोस्ट कर दिया था। मतलब ऐसे कोई हो जाता ना, copyright claim नहीं होता, चैनल मोनेटाइज हो जाता है। कई सारे यूट्यूबर्स ऐसे क्लेम करते हैं किसी का भी वीडियो उठा के लगा दो अनआइडेंटिफाइड, और जो भी कंटेंट आईडी जिसने नहीं लिया है तो वहां पर आपके चैनल मोनेटाइज हो सकता है। तो ऐसे कई सारे ढोंगी यूट्यूबर्स बैठे हैं जो दूसरे की कंटेंट चोरी करते हैं और चोरी करके खुद के कंटेंट बताते हैं। ये जो बिलीव म्यूजिक है इसने भी वैसा ही किया है, म्यूजिक कंपनी खोल दिए हैं, प्रोडक्शन हाउस खोल दिए हैं, लेकिन एक एडवांस सॉफ्टवेयर नहीं है वीडियो एडिट करने के लिए, तो वो सेम म्यूजिक को फिल्मोरा से लेकर उनके इंट्रो में लगा दिए हैं। तो वो जो म्यूजिक होता है उनके ऊपर वो कंटेंट आईडी फिर क्रिएट कर चुके हैं। तो कंटेंट आईडी जब ले लेता है बंदा, अगर कोई दूसरा उसे अपलोड कर देता है तो वहां पर कंटेंट आईडी प्रोवाइडर कंपनी को पता चल जाता है कि आपके वीडियो की audio या तो फिर वीडियो फुटेज किसी और ने यूज कर लिया है, तो वहां पर उन्हें copyright claim दे दिया जाता है, या फिर कंपनी नाराज हो, पूरी खफा हो जाता है तो copyright strike भी दे सकता है। कि ये लोग जो है, पहली बात यह है कि उन्होंने फिल्मोरा से म्यूजिक लिए और खुद की वीडियो बना डाले। एक इंट्रो वीडियो में फिल्मोरा से म्यूजिक लेकर बना दिए अपनी वीडियो। दूसरी बात यह कि वो फिल्मोरा से म्यूजिक लेकर खुद की कंटेंट आईडी बना लिए। कैसे घटिया लोग बैठे हैं यहाँ कि दूसरों के म्यूजिक कॉपी करते हैं और खुद की कंटेंट आईडी बना लेते हैं। ऐसे अगर मान के चलिए कि कोई एनसीएस की म्यूजिक लेता है और उसके बाद उनकी कंटेंट आईडी ले लेता है, तो जब एनसीएस भी वो म्यूजिक को यूज करेगा तो वो भी copyright claim आ जाएगा एनसीएस के ऊपर। उसके बाद जो थर्ड काम है, उन्होंने जब मैंने पेड सॉफ्टवेयर की मदद से वीडियो अपलोड करी और सेम म्यूजिक लगाया तो वहां पर वो लोग copyright claim भी दे देते हैं। तो ये था पूरी स्टोरी। इसके बाद मैंने क्या एक्शन लिया, एक डिस्प्यूट रेज किया इस कंपनी के अगेंस्ट और कंपनी को जवाब देने के लिए YouTube को बोल दिया कि कंपनी को आप पूछिए क्या है ये, कि मेरा जो कंटेंट है वो फ्री टू यूज कंटेंट है जो कि मैं सॉफ्टवेयर से लिया है। YouTube को पूछना चाहिए कि इस कंटेंट को आप कहां से लाकर अपने कंटेंट आईडी बना के रखे हो। तो ये डिस्प्यूट में क्या होगा कि थर्टी डेज की टाइम मिलेगी और वो कंपनी को एक्सप्लेनेशन देखना होगा कि ऐसे डिस्प्यूट आपके अगेंस्ट में आए हैं, उसके फेवर में क्या बोलना है। अगर आपकी कंटेंट सही है तो आप क्लेम करिए कि आपकी है। अगर थर्टी डेज के अंदर वो कंपनी कोई रिप्लाई नहीं देता है तो YouTube को लगेगा कि उनके कंटेंट नहीं है, तो copyright claim जो है वो हट जाएगा। तो आपको यहाँ पर क्या सीखना है, तो चलिए उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, जब आप भी कोई कंटेंट बनाते हो तो आपको ये बात याद रखना होगा कि शेर के खाल पर कई भेड़िए भी बैठे हैं जो उनके औकात नहीं है म्यूजिक बनाने की, वो दूसरे की म्यूजिक को लेकर खुद के म्यूजिक बताकर कंटेंट आईडी क्रिएट कर लेते हैं। हो सकता है इन फ्यूचर आपके ऊपर copyright claim भी कर सकते हैं। ऐसे बेशर्म लोगों से और क्या उम्मीद हो सकता है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा, जब वीडियो आप अपलोड करते हो आपको पहले उसे प्राइवेट करके रखना होगा, जैसे कि मैंने किया था। अगर मैं पब्लिश कर देता वीडियो को और फिर उसे टेक डाउन करता तो थोड़ी दिक्कत ये हो जाती है कि नोटिफिकेशन से और किसी के पास चला जाता है। जब वो वीडियो देखने जाता है वहां पर वीडियो डिलीटेड या फिर प्राइवेट दिखाता है। तो आपको ये करना है, वेट करना है वीडियो अपलोड होने तक, और जब भी वो पब्लिश होने के लिए हो जाए, सारी क्राइटेरिया जो है यूट्यूब चेक करता है। जो फाइनल स्टेप होता है कि आपके copyright claim वगैरह वो सब होने के बाद ही आपको वीडियो पब्लिश करना है। जैसे कि मैंने बताया था मेरे ये वीडियो में YouTube में परफेक्टली कैसे वीडियो अपलोड करते हैं, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हो। नहीं तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, कोई वीडियो अपलोड करने से पहले आपको ये चेक कर लेना होता है कहाँ पर copyright claim आया है। Copyright claim आने के बाद हो सकता है आप वो वीडियो को भी पब्लिश कर सकते हो, नहीं तो आप एडिट भी कर सकते हो। यूट्यूब आपको एडिटिंग की ऑप्शन देता है वीडियो अपलोड होने के बाद। और अगर आपको पता नहीं है वो वीडियो को कैसे एडिट करते हैं अपलोड होने के बाद, आप कमेंट कर दीजिए, मैं बता दूंगा कि कैसे अपलोड होने के बाद भी वीडियो को आप एडिटिंग कर सकते हो YouTube स्टूडियो के अंदर। ऐसे नहीं कि आप तो भुवन बाम हो नहीं कि किसी म्यूजिक कंपनी को बोलोगे कि भाई मेरे इंट्रो वीडियोज के लिए म्यूजिक बना दो, आउटर वीडियोज के लिए म्यूजिक बना दो और बैकग्राउंड म्यूजिक भी बना दो, तो ये तो पॉसिबल नहीं होता है। तो हमें किसी और की कंटेंट लेनी ही होती है जहां पर Copyright claim ना हो, कॉपीराइट फ्री म्यूजिक हो। यहाँ पर तो मैंने पेड सॉफ्टवेयर की मदद लिया था म्यूजिक लेने के लिए, लेकिन आपको जो मिलता है यूट्यूब के ऑडियो लाइब्रेरी मिलता है, वहां से आप म्यूजिक ले सकते हो। यहाँ पर कोई Copyright claim नहीं आता है। हो सके तो आप वो म्यूजिक की क्रेडिट अपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दे सकते हो। ये सारे चीज हैं जो भी आप वीडियो एडिट करते हो या फिर अपलोड करते हो उसको ध्यान में रखना होगा। तो इसलिए मैं बताता हूं कि अपलोड के पहले और पब्लिश होने से पहले आपको ध्यान में जरूर रखना है कि कब आपके वीडियो में Copyright claim आया है या नहीं आया है। अगर आया है तो क्या करना है, वीडियो को री अपलोड कर सकते हो, एडिटिंग करके फिर से अपलोड कर सकते हो, या तो फिर एडिट वगैरह आप यूट्यूब स्टूडियो में भी कर सकते हो। तो मैं सोचता हूं कि सारे जो Copyright claim रिलेटेड इश्यूज है वो छोटे इश्यूज हैं वो आपके समझ में आ गया होगा। नहीं तो उसके बाद भी अगर आपकी कोई दिक्कत है तो सारे के सारे सोशल मीडिया की लिंक मेरा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां पर जाकर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। और ऐसे अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं मेरी Next Video में। Still then keep shining, keep growing and keep watching BipulAdakTech. Thank you.